Hello friends, welcome to Vigyan Sarovar YouTube channel. Myself doctor Deepmala. आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं c elegans का डेवलपमेंट। c elegans का पूरा नाम Caenorhabditis elegans है। तो सबसे पहले हम लोग c elegans के बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन जानेंगे और उसके बाद हम लोग कैसे Anterior-Posterior और Dorsal -Ventral एक्सिस डिसाइड होता है वो हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग c elegans के इंट्रोडक्शन की बात करते हैं। तो c elegans में c elegans phylum Nematoda को बिलोंग करता है। इसको हम लोग कॉमन लैंग्वेज में राउंड वॉर्म बोलते हैं, राउंड वॉर्म बोलते हैं। और अगर हम लोग इसके जनरेशन टाइम की बात करें तो इसका जनरेशन टाइम बहुत शॉर्ट होता है, थ्री डेज होता है। They are free living animals and first multicellular organism whole genome sequenced in 2012। तो ये एक ऐसा ऑर्गेनिज्म मल्टीसेलुलर फर्स्ट ऑर्गेनिज्म है जिसके पूरे जीनोम को सीक्वेंस किया गया था 2012 में। इसीलिए c elegans को मॉडल ऑर्गेनिज्म की तरह ट्रीट करते हैं, मतलब बहुत सारे स्टडीज़ में इसको मॉडल ऑर्गेनिज्म की तरह यूज़ करते हैं क्योंकि इसमें बहुत सारी स्पेशलिटी हैं जो कि हम लोग वन बाई वन डिस्कस करते हैं। Fertilization and development occur in lab condition. Lab condition में फर्टिलाइजेशन और डेवलपमेंट हो सकता है। ये इसके पूरे एम्ब्रियोजेनेसिस में 16 आवर का टाइम लगता है और they can be easily cultivated in lab condition और अदर कंडीशन। स्मॉल साइज ये एनिमल होते हैं लाइक वन मिलीमीटर के। Lineage of every cell can traced. इसका मतलब ये है कि अगर c elegans के जो लीनिएज है, मीन्स कि अगर ऊ साइड बन रहा है, ऊ साइड से two side, two cell division, two cell बन रहे हैं, फोर सेल स्टेज बन रही है, तो उनको मीन्स ट्रेस किया जा सकता है। इसीलिए इसको मॉडल ऑर्गेनिज्म की तरह ट्रीटमेंट मिलता है, मॉडल ऑर्गेनिज्म की तरह यूज़ किया जाता है। Live in temperate soil environment, temperate soil environment में ये uh, रह सकता है। हैज़ टू सेक्सेस, इस टू सेक्सेस होते हैं, एक हर्माफ्रोडाइट होता है। हर्माफ्रोडाइट का मतलब ऐसे ऑर्गेनिज्म जिसके पास मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन दोनों पाए जाते हैं, उनको हम लोग हर्माफ्रोडाइट कहते हैं। तो जब c elegans की बात करते हैं और जो हर्माफ्रोडाइट एनिमल होता है उसमें जो सेल्स का नंबर होता है वो 959 सेल्स होती हैं। और अगर मेल की बात करें तो मेल दूसरी जो कैटेगरी होती है मेल, उसमें जो सेल्स का नंबर होता है 1031 सेल्स। ऐसा आपके एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछा गया है। तो बेसिकली इसमें दो सेक्स होते हैं, एक हर्माफ्रोडाइट हो सकती है और दूसरा मेल हो सकता है। हर्माफ्रोडाइट को फीमेल की तरह कंसीडर किया जाता है। ज़्यादातर जो मीन्स c elegans होते हैं पहले मेल बनते हैं फिर हर्माफ्रोडाइट बन जाते हैं। तो और ज़्यादातर हर्माफ्रोडाइट c elegans पाए जाते हैं और उनको कंसीडर किया जाता है फीमेल की तरह, क्योंकि यहाँ पे फीमेल अलग से नहीं है, या तो हर्माफ्रोडाइट होगा या तो मेल होगा। तो मेल जो हर्माफ्रोडाइट है उसको एज ए फीमेल ट्रीट किया जाता है। c elegans में vulva formation तो बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके साथ साथ कभी-कभी क्वेश्चन देखने में मिलता है कि जो c elegans है उसमें एंटीरियर पोस्टीरियर का डेवलपमेंट, डोर्सल वेंट्रल का डेवलपमेंट कैसे होता है, कैसे ये डिसाइड होता है कि कहाँ पे एंटीरियर बनेगा, कहाँ पे पोस्टीरियर बनेगा और कहाँ पे डोर्सल वेंट्रल बनेगा। तो इस पर क्वेश्चन अक्सर आ, मतलब पूछा जाता है, बहुत फ्रीक्वेंटली नहीं लेकिन क्वेश्चन आता है। हुँ? तो उसी से रिलेटेड जो आपका बचा है c elegans, उसमें आज हम लोग इसी पे डिस्कशन करेंगे। तो जब c elegans का मीन्स डिवीज़न होता है तो वहाँ पे कुछ सेल स्पेसिफिकेशन होते हैं, जैसे कि हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ रखा है कि सेल स्पेसिफिकेशन क्या होता है। किसी भी सेल को किसी पर्टिकुलर फेट में जाने के लिए पहले उसको स्पेसिफाई होना पड़ता है और वो स्पेसिफिकेशन तीन तरह का होता है, ऑटोनॉमस, कंडीशनल और सिनकाशियम। तो यहाँ पे c elegans के केस में जो स्पेसिफिकेशन है वो टू टाइप का होता है। जो c elegans के जर्म लाइन सेल्स हैं उनमें जो स्पेसिफिकेशन होता है वो ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन होता है और जो इंडोडर्म का फॉर्मेशन होता है वो होता है कंडीशनल स्पेसिफिकेशन। तो जैसे कि नम्रता, आपको ये नहीं शायद पता होगा कि ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन और कंडीशनल स्पेसिफिकेशन क्या होता है। आप ये समझ लीजिए कि कोई पर्टिकुलर सेल है और सेल के पास कुछ भी बनाने का जो भी मीन्स फेट, उसके पास इटसेल्फ वो सेल खुद डिसाइड कर रही है, उसको ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन कहा जाता है। और सपोज कि ये सेल है, अब ये किसी इन्वायरमेंटल फैक्टर की वजह से किसी पर्टिकुलर फेट में जा रही है तो उसको कहा जाता है कंडीशनल स्पेसिफिकेशन। आप क्रूड लैंग्वेज में इतना ही समझ लीजिए कि जिस सेल के पास अपना फेट, फेट का मतलब कि जो भी उसे बनाना है, प्रिजम्पटिव जो भी बनाने वाला है, उसके पास जो भी इंफॉर्मेशन है उसी के अकॉर्डिंग वो अपना फेट डिसाइड कर रही है, तो इसीलिए उसका नाम ऑटोनॉमस, अपने आप को स्पेसिफाई कर रही है, उसको कहा जाता है ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन। और जब कोई सेल आसपास की सेल से इंटरेक्ट करके किसी पर्टिकुलर फेट में जाती है तो उसको कहा जाता है कंडीशनल स्पेसिफिकेशन। तो c elegans के केस में स्पेसिफिकेशन जर्म लाइन सेल्स में ऑटोनॉमस होता है और इंडोडर्म जो बनता है उसमें कंडीशनल स्पेसिफिकेशन होता है। जब फर्स्ट क्लीवेज होता है जब स्पर्म और एग का फर्टिलाइजेशन होता है और जब पहला क्लीवेज होता है तो पहला क्लीवेज होने पे एक एंटीरियर फाउंडर सेल बनती है। अभी आपको डायग्राम से सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, बस आप अभी सुनते रहिए। एक एंटीरियर फाउंडर सेल बनती है, आगे चल के वो स्पेसिफिक सेल टाइप बनाएगी, मतलब कि प्रोजेनी बनाएगी सेल्स की, आगे चल के वो और भी लीनिएज बनाएगी। तो एक anterior founder cell progeny produce specific cell type. तो जब डिवीज़न होता है, फर्स्ट डिवीज़न, मान लीजिए ये कि सेल है, इसका फर्स्ट डिवीज़न हुआ तो एक एंटीरियर फाउंडर सेल बनती है, मीन्स कि यहाँ पे एक एंटीरियर फाउंडर सेल बनेगी और एक पोस्टीरियर स्टेम सेल बनती है, हम्म, एक पोस्टीरियर स्टेम सेल बनती है और ये स्टेम सेल आगे चल के मतलब और रिफाइनमेंट करके और प्रोजेनी बनाती है। समझ रहे हैं बात को कि जब डिवीज़न होता है तो एक एंटीरियर फाउंडर सेल बनती है और एक पोस्टीरियर स्टेम सेल बनती है। जो एंटीरियर फाउंडर सेल होती है वो आगे चल के कुछ स्पेसिफिक सेल टाइप बनाएगी और जो पोस्टीरियर स्टेम सेल है वो भी आगे चल के और फाउंडर सेल बनाएगी, जो कि और रिफाइनमेंट करके और प्रोजेनी को डेवलप करेंगे। Stem cell division result in new founder and new stem cell. और जो पहली जो फाउंडर सेल होती है, सपोज उसका नाम पी है, है ना, वो जो सेल होती है आगे चल के वो कुछ फाउंडर सेल बनाएगी। फाउंडर सेल का काम क्या है कि ऑर्गन्स को अलग अलग डेवलप करना, और कुछ स्टेम सेल बनाएगी। स्टेम सेल आगे चल के एक तरीके से जर्म लाइन सेल्स की तरह काम करेंगे, eventually continuing the germ line. देखिए जैसे यहाँ पे लिखा हुआ कि जर्म लाइन को कंटिन्यू करेंगे स्टेम सेल। ठीक, अभी इतनी बात आप बस समझते जाइए, मतलब सुनते जाइए, फिर आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी। अब इसके बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे c elegans का स्ट्रक्चर बनाया गया है, टाइम लगता है। तो यहाँ पे देखिए क्या होता है कि यहाँ पे एक फेरिंग्स होता है, ठीक है, यहाँ पे एक फेरिंग्स होता है। इसके बाद यहाँ पे अगर हम लोग इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो यहाँ पे होता है क्या, यहाँ पे एक होता है ओवरी का स्ट्रक्चर होता है, हाँ, यहाँ पे वल्वा, हम लोगों ने कल ही बात की थी, यहाँ पे वल्वा होगा, यहाँ पे इंटेस्टाइन होता है, ठीक है, यहाँ पे इंटेस्टाइन हो जाएगा, फिर यहीं पे एनस होता है, रेक्टस हो, रेक्टम होता है, इस तरह का कुछ स्ट्रक्चर होता है, ठीक। अब ये इसके मतलब सपोज कि आप ये मान लीजिए कि इसके इतने पार्ट का यहाँ पे डायग्राम दिया गया है। इस डायग्राम को देखें तो इस डायग्राम को जो ये टिप होती है इसको कहा जाता है डिस्टल टिप सेल। क्या कहा जाता है? डिस्टल टिप सेल, या शॉर्ट में इसको बोलते हैं डी टी सी। इसके बाद ये होता है mitotic region. Mitotic region means कि यहाँ पर डिवीजन कैसा हो रहा है, माइटोटिक डिवीजन हो रहा है। इसके बाद तो जो डिस्टल टिप रीजन से लेके यहाँ तक के रीजन में माइटोटिक डिवीजन होता है। फिर यहाँ पे मियोटिक प्रोफेज शुरू हो जा रहा है, मीन्स कि यहाँ पे हो रही है मियोसिस, मीन्स कि ये मियोसिस का जोन आ गया। हम्म, यहाँ पे क्योंकि हमने बताई थी कि ओवरी है, तो ये ओवरी यहाँ पे आप समझिए कि यहाँ पे ओवरी है और ओवरी में क्या बनेगा, मियोटिक जोन चल रहा है, मियोसिस के थ्रू जर्म लाइंस बनते हैं, जर्म सेल्स बनते हैं मियोसिस के थ्रू, ठीक है, मियोसिस के थ्रू क्या बनते हैं, जर्म सेल्स बनते हैं। यहाँ पे ओवरी है तो क्या बनेगा, ऊसाइट बनेगा। तो ये क्या बन रहा है, ये ऊसाइट बन रहा है, ठीक है। ऊसाइट बनने के बाद ये ऊसाइट बन रहा है, यहाँ पे एक आपको स्पर्माथीका दिख रहा है, स्ट्रक्चर स्पर्माथीका दिख रहा है। इस स्पर्माथीका से क्या होगा, फर्टिलाइजेशन होगा। अगर सपोज कि मान लीजिए हर्माफ्रोडाइट है, ये क्या है, हर्माफ्रोडाइट, तो हर्माफ्रोडाइट के केस में तो क्या होता है, क्रॉस फर्टिलाइजेशन और सेल्फ फर्टिलाइजेशन दोनों हो सकता है। तो मान लीजिए सपोज कि ये अभी सेल्फ फर्टिलाइजेशन हो रहा है, तो यहाँ पे स्पर्मोथीका में स्पर्म बनेंगे और ये ऊसाइट बनेगा, फर्टिलाइजेशन हो जाएगा। अब यहाँ पे एम्ब्रियो की ये डेवलपमेंट दिखाई गई है, टू सेल स्टेज बना, फिर इसके बाद फोर सेल स्टेज बना, ये एम्ब्रियो की डेवलपमेंट हो रही है। तो इस तरीके से इसका डेवलपमेंट होता है। और ये जो इसके एग, स्पर्म, एम्ब्रियो सब चीज़ ट्रांसपेरेंट होती है। जैसे हमने फर्स्ट डे बताया था कि ये ट्रेस करना इसको बहुत आसान होता है क्योंकि सारा चीज़ इसका ट्रांसपेरेंट होता है, हम लोग लीनिएज को देख सकते हैं। जैसे जैसे ये डेवलप कर रहा है वैसे वैसे हम देखेंगे कि one cell, two cell, four cell में जा रहा है, तो हम लोग बता सकते हैं। अब इसमें जो क्लीवेज होता है, जब एम्ब्रियो की डेवलपमेंट मतलब जब जाइगोट बन जाता है तो जो क्लीवेज होता है वो क्लीवेज होता है रोटेशनल होलोब्लास्टिक क्लीवेज। हमने आपको वहाँ पे बताया भी था जब हम आपको डेवलपमेंटल कॉन्सेप्ट वाली क्लास बता रहे थे, तो वहाँ पे हमने बताया था कि c elegans में होलोब्लास्टिक, रोटेशनल होलोब्लास्टिक क्लीवेज होता है। होलो मीन्स क्या होता है, कंप्लीट, ठीक है, और रोटेशनल का मतलब कि आ, आ, कुछ इस तरह से है ना, इस तरह से, तो एक के ऊपर दूसरी सेल्स इस तरह से सुपर इम्पोज कर रही थी। हम्म, तो ये कुछ इस टाइप से डेवलपमेंट होता है रोटेशनल होलोब्लास्टिक क्लीवेज का। अब इसके बाद आप देखिए यहाँ पे क्या है, ये सपोज जाइगोट बन गया। जाइगोट बनने में सबसे पहले जब फर्स्ट डिवीजन होता है तो एक एंटीरियर फाउंडर सेल बनती है। क्या बनती है, एक एंटीरियर फाउंडर सेल बनती है जिसका नाम रखा गया है ए बी। क्या नाम रखा गया है, ए बी। और एक पोस्टीरियर सेल्स बनती है जिस जो स्टेम सेल होती है, पोस्टीरियर स्टेम सेल, जिसका नाम रखा गया है पी वन। अब फर्दर जो एंटीरियर फाउंडर सेल है वो फर्दर डिवाइड करेगी। एंटीरियर फाउंडर सेल एक क्या होगी, मतलब सपोज कि ये तो एग का Anterior-Posterior हो गया, ठीक है, जो एग है इसका एंटीरियर और इसका पोस्टीरियर। अब ये सेल जब डिवाइड करेगी तो ये सेल भी Anterior-Posterior में डिवाइड करेगी, तो एक सेल एंटीरियर हो जाएगी और दूसरी सेल पोस्टीरियर हो जाएगी। किस तरीके से एक सेल से, एक फाउंडर सेल से सेल्स और बन रही हैं वो यहाँ पे बताया गया। जब P one, जब P one cells रेप्लिकेट करेगी तो ये क्या बनाएगी, P two germline cells, means कि ये स्टेम सेल पी टू बनाई, एक तो स्टेम सेल पी टू बनाई और एक इसने फाउंडर सेल बनाई जिसका नाम है ई एम एस। ये आगे चल के क्या बनाने वाला है, इंडोडर्म मीजोडर्म, ठीक है। तो ये क्या हुआ कि पी टू, पी टू मतलब पी वन जब डिवाइड हुआ तो इसने दो सेल्स बनाए, P one P two germline cells में चला गया, स्टेम सेल्स बनाई, और दूसरी एक फाउंडर सेल बनी जो फाउंडर सेल ई एम एस है और आगे चल के ये बनाएगी मीजोडर्म और इंडोडर्म, ठीक है। अब इसके बाद अब फर्दर जो एंटीरियर फाउंडर सेल में जो मतलब फाउंडर सेल एंटीरियर है उसका क्या बनेगा, अब सपोज कि ये एंटीरियर है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं एंटीरियर सेल है, founder cell, anterior founder cell का एक लेफ्ट बनेगा एक राइट बनेगा। तो ऐसे ही आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे P के बाद पोस्टीरियर सेल्स का लेफ्ट यहाँ पे दिख रही है सेल, यहाँ पे एंटीरियर सेल की राइट दिख रही है, फिर यहाँ पे मतलब कि ये जो दो सेल बनी अब इससे चार बनेंगी, एंटीरियर का लेफ्ट राइट बनेगा, पोस्टीरियर का लेफ्ट राइट बनेगा, तो इस तरह से ये चार सेल्स बन गई। और जो ये पी टू सेल है, पी टू सेल क्या करेगी, यहाँ पे पी टू सेल से एक बनेगा, देखिए ये जो ई एम एस सेल है, ई एम एस डिवाइड करेगी मीजोडर्म और इंडोडर्म में, हम्म, और जो पी टू सेल होगी वो फर्दर दो सेल बनाएगी, एक बनाएगी सी, ठीक है, सी बनाएगी और दूसरी बनाएगी पी थ्री। तो पी थ्री जो ये P one, P two, P three cells जो अलग कलर से भी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये सेल्स एक्चुअली में जर्म लाइन सेल्स की तरह या स्टेम सेल्स की तरह काम कर रही हैं। तो ये as it is P one, P two, P three अपना ये कोई मतलब जब डिवाइड हो रही हैं तो ये अपने सेम एक तरीके से आप इन सेल्स को ऑटोनॉमस समझिए कि वो अपना वही कैरेक्टर लेके आ रही पी वन में, पी टू, पी थ्री। और जो फाउंडर सेल्स बन रही हैं, जो जर्म लाइन सेल्स से फाउंडर सेल्स बन रही हैं, वो तो किसी पर्टिकुलर फेट में जा रही हैं। जैसे कि यहाँ पे मेसोडर्म बन वाली सेल बन गई, इंडोडर्म वाली सेल बन गई और एक ये सी बन गई। सी सेल भी कुछ बनाती होगी, अभी आगे आपको पता चलेगा। इतना समझ में आया कि अब जैसे यहाँ पे वही बात है कि first cleavage create anterior founder cell, anterior founder cell बनती है और जो कि आगे चल के स्पेसिफिक सेल टाइप बनाती है, एक पोस्टीरियर स्टेम सेल बनती है और जो फाउंडर सेल्स होती हैं वो क्या बनाएंगी, बहुत रिफाइन करके प्रोजेनी का डेवलपमेंट करेंगी। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे सेल्स अलग अलग, उनके फेट अलग अलग डिसाइड हो रहे हैं, आगे चल के ये सब अलग अलग ऑर्गन में पार्टिसिपेशन करेंगी। तो इस तरीके से ये प्रोसेस होता है। अब इसके बाद अब इसका हम लोग फेट मैप देखते हैं, c elegans का फेट मैप। इस फेट मैप में सारे सेल्स के में कहाँ पे क्या चीज़ें हो रही वो सारी चीज़ें यहाँ पे दी हुई हैं, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले कोई एक सेल है, ये पी जीरो सेल है।
जाइगोट के पास तो सब कुछ बनाने की कैपेबिलिटी होती है, ठीक। तो यहाँ पे ये एक सपोज कि ये ऐसी सेल है या जर्म लाइन सेल्स इसको मान लीजिए कि ये सब चीज़ बनाने की कैपेबिलिटी इसके पास है, ठीक। अब इसके बाद क्या हो रहा है कि यहाँ पे जब ये, जैसे हमने बताया कि जब ये सेल्स क्या होती हैं, डिवाइड होती हैं, तो एक बनती है एंटीरियर फाउंडर सेल, तो ए भी बन गई एंटीरियर फाउंडर सेल, और एक बन गई पी वन सेल, तो ये पी वन सेल बन गई। जो एंटीरियर फाउंडर सेल है वो क्या होगी, उसका एक एंटीरियर बनेगा उस सेल का और उसका एक पोस्टीरियर बनेगा। फिर जो, तो ये दो सेल बन गई। हम्म, फिर इसके बाद जब ये एंटीरियर सेल है इसका एक राइट बनेगा, इसका एक लेफ्ट बनेगा, हम्म, तो ये राइट लेफ्ट हो गए, तो अभी ये आ, फिर ये एक सेल से दो सेल्स बन गई। जब पोस्टीरियर सेल्स है तो इसका भी राइट और लेफ्ट बन जाएगा पोस्टीरियर का, सॉरी यहाँ पे पी होगा, ये गलती से हमसे ए लिख गया है, ठीक है, पी। इसके बाद इसका भी राइट लेफ्ट बन जाएगा। अब जो, तो ये चार सेल्स बन गई, ठीक है। प्रो जब एग या जाइगोट से डिवाइड होके एंटीरियर फाउंडर सेल्स जो बनी थी उससे अभी चार सेल्स बन गई हैं। ये जो फोर सेल्स बनी हैं इसमें से जो एंटीरियर राइट वाली सेल है, मतलब कि जो एंटीरियर फाउंडर सेल्स की राइट सेल है वो बनाएगी हाइपोडर्मिस और न्यूरॉन्स। इसके बाद जो लेफ्ट साइड की सेल है वो बनाएगी फेरिंग्स। पोस्टीरियर जो एंटीरियर फाउंडर सेल्स की जो पोस्टीरियर पार्ट है, पोस्टीरियर पार्ट में भी जो राइट और लेफ्ट दोनों मिलके बनाते हैं न्यूरॉन्स और हाइपोडर्मिस, मतलब कि बहुत सारे पार्ट बनते हैं जब पूरे c elegans में, तो उनमें कौन कौन सी सेल कहाँ कहाँ पे पार्टिसिपेशन कर रही हैं वो यहाँ पे मेंशन किया गया है, ठीक। और ये चारों फाउंडर सेल्स ऑलमोस्ट 389 सेल्स, मतलब जो c elegans में हमने आपको उस दिन बताया था कि c elegans में 1031 सेल्स होती हैं, और हर्माफ्रोडाइट में 959 सेल्स होती हैं, तो वो सेल्स के नंबर जो हैं वो नंबर में 389 सेल्स ये एंटीरियर फाउंडर सेल से डिसाइड हो जाती हैं। अब इसके बाद फिर अगर हम लोग जो पोस्टीरियर सेल बनी थी, पोस्टीरियर स्टेम सेल या जर्म सेल बनी थी, वो क्या करेगी? पोस्टीरियर स्टेम सेल्स एक तो अपने जर्म लाइन को मेंटेन करके रखी है। आप देखिए P1, P1 से P2, P2 से P3, P3 से P4, ये सब क्या है? ये सब है जर्म लाइन सेल्स। तो ये स्टेम सेल्स हैं, ये एज it is हर उसमें आ, मतलब कि डिवीजन में जा रही है जर्म लाइन सेल्स। और साथ में जो ये जर्म लाइन सेल्स है कुछ फाउंडर सेल्स भी बनाती हैं। फाउंडर सेल्स का मतलब कि जो बॉडी के पार्ट में पार्टिसिपेशन लेंगी, तो जैसे कि फाउंडर जब ये डिवाइड करती है तो दो सेल्स बनती हैं, एक बनता है ईएमएस और दूसरा बनता है P2। तो P2 तो जर्म लाइन सेल्स है, तो ये तो पार्टिसिपेट अभी कर नहीं रहा है, लेकिन जो ईएमएस है वो आगे चल के फर्दर दो सेल्स बनाएगा। क्या बनाएगा? मेसोडर्म और इंडोडर्म। तो यहाँ पे ये ये जो मेसोडर्म है तो इसमें किस किस पार्ट में, मतलब बॉडी का कौन कौन सा पार्ट बनेगा? फेरिंग्स बनेगा, मसल्स बनेगा, गोनैड्स बनेगा, और इसमें ये 80 सेल्स यहाँ से बन जाते हैं। फिर इंडोडर्म बनता है, तो इंडोडर्म से जैसे इंटेस्टाइन बनेगा, यहाँ पे 20 सेल्स का इन्वॉल्वमेंट है।
इसके बाद जो पी टू सेल है ये फर्दर डिवाइड करेगी, पी थ्री बनाएगी और एक सी बनाएगी। सी सेल जो होती है वो आगे चल के बनाएगी हाइपोडर्मिस, न्यूरॉन्स बनाती है और ये 47 सेल्स में पार्टिसिपेट करती है और साथ में ये सेल्स मसल्स भी बनाती है। मतलब भाई ऑर्गन डेवलप हो रहा है तो कई जगह पे मसल्स का, कई कई सेल्स कहाँ कहाँ पे पार्टिसिपेट कर रहे हैं, कौन कौन से सेल किस किस जगह पे पार्टिसिपेट कर रहे हैं, वो सारा यहाँ पे फेट मैप दिया गया है। हम्म, फिर इसके बाद जब पी थ्री डिवाइड करेगी तो पी थ्री डिवाइड करेगी तो पी फोर बनाएगी और एक डी बनाएगी। तो पी फोर तो जर्म लाइन सेल्स है तो ये जर्म लाइन की तरह ही काम करेंगे, लेकिन जो डी है ये क्या बनाएगी, ये बनाएगी मसल्स जो कि ट्वेंटी सेल्स इसमें इन्वॉल्व होंगे। तो इस तरीके से ये पूरा इसका फेट मैप है कि किस तरह से सेल्स कहाँ पे जा रहे हैं और वो क्या बॉडी के पार्ट बना रहे हैं। अब जैसे कि ये एक जाइगोट है, हम्म, जाइगोट में जब फर्स्ट क्लीवेज हुआ तो क्या बना, एक एंटीरियर फाउंडर सेल बनी और एक पोस्टीरियर जर्म सेल्स या स्टेम सेल्स बनी। सेकंड क्लीवेज हुआ तो ये जो एंटीरियर फाउंडर सेल्स थे इसका भी एंटीरियर और पोस्टीरियर बनी। सपोज कि ये दो सेल्स बन गई तो एंटीरियर फाउंडर सेल्स का पोस्टीरियर और एंटीरियर दो सेल्स बन गई। पी वन फर्स्ट रेप्लिकेट किया तो क्या बना, पी टू बना, ई एम एस बना। फिर इसके बाद फर्दर अब क्या होगा, ये रेप्लिकेट करेगा तो लेफ्ट राइट बनेगा, ये रेप्लिकेट करेगा तो इसका भी लेफ्ट राइट बनेगा, तो इसलिए यहाँ पे चार सेल्स दिख रही हैं। पी टू रेप्लिकेट करेगा तो क्या बनेगा, पी थ्री, पी थ्री और सी बनेगा। सी क्या पार्टिसिपेट करता है, हाइपोडर्मिस और न्यूरॉन्स में। और जब ई एम एस डिवाइड करेगा तो क्या बने, बनाएगा, मीजोडर्म और इंडोडर्म। तो इस तरीके से ये पूरे सेल्स के इस तरह से फेट मैप डिसाइड होते हैं और फिर ये आगे चल के बॉडी का पार्ट बनाते हैं। इतना समझ में आया सबको? इतना समझ में आया? हम्म, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग कि सेल्स कैसे एंटीरियर और पोस्टीरियर एक्सिस का फॉर्मेशन कैसे डिसाइड होता है, एंटीरियर-Posterior एक्सिस फॉर्मेशन। देखिए जैसे ही जैसे ही स्पर्म एंट्री करता है कहाँ पे, ऊसाइट में, तो फर्टिलाइजेशन होता है। स्पर्म की एंट्री ये डिसाइड इनिशिएट तो कर देती है पोलरिटी को। जैसे आपको पता है ना कि हम लोग बात करते हैं ना कि एनिमल पोल से स्पर्म की एंट्री होती है, ठीक, लेकिन यहाँ पे पोल की बात नहीं, हम यहाँ पे जैसे कि जहाँ भी स्पर्म की एंट्री हो रही है वहाँ से एक पोलरिटी तो इनिशिएट हो जाती है, लेकिन वो पोलरिटी मेंटेन नहीं रहती है। उस पोलरिटी को हम ये नहीं कह सकते हैं कि वो मेंटेन पोलरिटी है। पोलरिटी इनिशिएट तो हो जाती है फर्टिलाइजेशन के बाद, लेकिन वो पोलरिटी मेंटेन नहीं रहती है, क्योंकि पोलरिटी Anterior-Posterior बनाने का मतलब ही तो पोलरिटी है।
Anterior-Posterior बनाने का मतलब ही तो पोलरिटी है, तो वो पोलरिटी नहीं रहती है। अब क्या होता है कि कुछ प्रोटीन्स होते हैं, हम्म, जिनको हम लोग बोलते हैं पार्टीशनिंग प्रोटीन और पार प्रोटीन बोलते हैं, जो कि स्टैब्लिश करते हैं पोलरिटी को। स्पर्म ऊसाइट से स्पर्म के फ्यूजन के बाद एक पोलरिटी तो जनरेट होती है, लेकिन वो पोलरिटी मेंटेन नहीं रह पाती है। तो फिर कैसे डिसाइड होगा Anterior-Posterior? Anterior-Posterior डिसाइड करने का मतलब कि पोलरिटी जनरेट होना, तभी Anterior-Posterior डिसाइड होगा, लेकिन स्पर्म की एंट्री से इटसेल्फ नहीं हो पाता है। तो इसके लिए फिर क्या होता है, इस एस्टैब्लिशमेंट के लिए कुछ प्रोटीन्स होते हैं जिनको बोला जाता है पार्टीशनिंग। नाम से ही पता चल रहा है कि कुछ तो पार्टीशन ये करेंगी, ठीक है, पार्टीशनिंग प्रोटीन या इनको शॉर्ट में बोला जाता है पार प्रोटीन। हम्म, तो कॉर्टिकल साइटोप्लाज्म, कॉर्टिकल साइटोप्लाज्म किसका कहाँ होता है साइटोप्लाज्म? ऊसाइट में। जब कॉर्टिकल की बात करें तो कहाँ हो रहा है? ऊसाइट जो एग है उसमें एक कॉर्टिकल एरिया होता है, हमने फर्टिलाइजेशन में आपको बताया था, और वहां का जो साइटोप्लाज्म, कॉर्टिकल का साइटोप्लाज्म होता है, उसके पास पार थ्री प्रोटीन होती है। और इंटरनल साइड में, अभी आप सुनते जाइए, आपको डायग्राम से सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी। इंटरनल साइटोप्लाज्म में एक प्रोटीन होती है मैक्स फाइव। तो ये एग है सपोज, एग के इस तरफ मतलब कि बाहर की तरफ कॉर्टिकल जो होती है वहां पे होता है पार थ्री, ये पार थ्री होता है, और अंदर की तरफ होता है max, max five. When sperm enter egg nucleus is going to under meiosis, जैसे ही स्पर्म की एंट्री होती है तो मियोसिस शुरू हो जाता है। The cortical cytoplasm contain par three and internal cytoplasm contain max five. The cytoplasm begin to flow towards the sperm pronuclei near newly formed sperm esters. Part 2 replaces part 3. अभी सेंटेंस का आपको कोई मतलब समझ में नहीं आया होगा, आप डायग्राम से सीधे समझिए, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, ये है डायग्राम, यहाँ पे सपोज ये है ऊसाइट, ठीक है, यहाँ पे स्पर्म की एंट्री हुई है, ठीक है, यहाँ पे स्पर्म की एंट्री हुई है। जब ये ऊसाइट है तो अभी इसमें मान लीजिए कोई भी आ, आपको वेरिएशन नहीं दिख रहा है, लेकिन अभी हमें वेरिएशन करना, हम पार प्रोटीन का नाम ले रहे हैं, हम पार थ्री, पार टू और हमने क्या नाम लिया, मैक्स फाइव और सिक्स, ठीक। तो यहाँ पे देखिए क्या होता है कि जो आप ये एग देख रहे हैं, एग में अगर आप बहुत ध्यान से देखिए तो एक आपको मरून कलर का या रेड कलर कहिए, रेड कलर की लाइनिंग दिख रही है और इस तरफ आपको ऑरेंज कलर की लाइनिंग दिख रही है। हम्म, तो ये आप समझिए कि जब स्पर्म एंट्री कर लेता है तो उसके बाद साइटोप्लाज्म का जो फ्लो है कुछ ऐसा होता है। ये फ्लो मतलब इधर से कुछ फ्लो हो रहा है जहां स्पर्म ने एंट्री की है, ये ये क्या है, ये ऊसाइट का प्रोन्यूक्लियाई है, ये स्पर्म का प्रोन्यूक्लियाई है। इधर से स्पर्म वाला साइटोप्लाज्म मूव करेगा और इधर से ये करेगा, क्योंकि इन दोनों को फ्यूज करना है ना, और जब फ्यूज करने के बाद डिवीजन करेंगे तो वहीं से Anterior-Posterior मतलब डिसाइड होने, होने वाला है।
तो अब यहाँ पे जो पार प्रोटीन है, तो जो रेड कलर की आपको लाइनिंग दिख रही है, तो आपको ये समझना है कि ऊसाइट में यहाँ तक, देखिए यहाँ तक जो भी जाइगोट है इसके यहाँ तक रेड कलर की जो लाइनिंग दिख रही है ये है पार थ्री, ठीक है, ये क्या है, पार थ्री। और जो ये ऑरेंज दिख रहा है, जितना पार्ट आपको ऑरेंज अभी दिख रहा है उतने बीच में है पार टू। आप यहाँ पे देख भी सकते हैं कि एंटीरियर पार, यहाँ पे एंटीरियर पार कहाँ पे ये जो दिया हुआ है ये पार थ्री, एक्चुअली यहाँ पे मेंशन नहीं है, ये पार थ्री है। और इसके बाद पोस्टीरियर में पार है वो पार टू है, ये ऑरेंज कलर का है। और इसके बाद साथ में मैक्स फाइव और सिक्स, इसमें आप ग्रेडियंट देख पा रहे हैं। अगर आप यहाँ पे ग्रेडियंट देख रहे हैं तो कुछ येलो येलोइश ग्रेडियंट दिख रहा है, तो येलोइश ग्रेडियंट को ये शो किया गया है कि यहाँ पे है मैक्स फाइव और मैक्स सिक्स प्रोटीन जो येलो ग्रेडियंट में दिख रहा है। फिर इधर इस साइड में आपको कुछ ब्लू ग्रेडियंट दिख रहा है, ये ये शो कर रहा है कि यहाँ पे है पाई वन और पी ग्रेन्यूल्स दिख रहे हैं, वो ये शो कर रहा है। ये पूरे एग का जो ग्रेडियंट और स्ट्रक्चर कलर जो है ये सारे इस अपने अंदर पाए जाने वाले प्रोटीन को मीन्स की डिमॉन्स्ट्रेट कर रहे हैं। तो पार थ्री कहाँ तक है, यहाँ तक पार थ्री पाया जा रहा है, यहाँ पे पार टू है। और ये जो ब्लैक कलर के दिख रहे हैं ये अभी एस्टर्स हैं, जब स्पर्म की एंट्री होती है तो ये न्यूली फॉर्म्ड एस्टर्स यहाँ पे पाए जाते हैं। हम्म इतनी बात समझ में आई आप लोगों को? इतनी बात समझ में आई? हम्म ठीक है। अब क्या होता है यहाँ पे एस्टर्स का मतलब कि जब आप सेल डिवीजन पढ़ते हैं तो जो मीन्स एनिमल होते हैं, एनिमल में एस्टर्स के थ्रू डिवाइड होते हैं क्रोमोसोम, ठीक है। आप पढ़िएगा जाके सेल डिवीजन में एस्टर्स के थ्रू क्रोमोसोम, जो स्पिंडल फाइबर आपने सुना होगा, तो वहाँ पे एस्टर्स होते हैं, वो एस्टर्स भी एनिमल के केस में एस्टर्स पाए जाते हैं, वो एस्टर्स सेल को डिवाइड करने में हेल्प करते हैं, ठीक है। गोविंद, आप आज पहली बार आए हैं शायद। हम्म हम्म, तो अभी तो काफ़ी डेवलपमेंट निकल चुका है, बट फिर भी जो भी चीज़ें हैं आप समझने की कोशिश करिएगा। अब इसके बाद तो इतनी बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी। अब यहाँ पे आप देखिए कि जैसे ही अब क्या होता है कि जैस ये स्पर्म एंट्री किया, अब यहाँ पे देखिए हमने पहले ही बताया कि इसका फ्लो इधर की तरफ हो रहा है, तो क्योंकि प्रो न्यूक्लियाई यहाँ पे है उस साइड का, तो उसको यहाँ पे जाके फ्यूज़ होना है, तो ये इस तरफ से मूवमेंट शो, शो करता है और ये इस तरफ से मूवमेंट शो करता है। जब ये ऐसा करते हैं तो जो पार थ्री प्रोटीन है वो <clears throat> जो पूरे यहाँ तक फैली हुई थी वो पार टू इसको रिप्लेस करती है। अब यहाँ पे देखिए इस वाले डायग्राम में क्या हो गया है कि ऑलमोस्ट हाफ में ऑरेंज हो गया है, तो इसका मतलब हाफ में पार टू हो गया है, ठीक है, और हाफ में पार थ्री प्रोटीन हो गया। ये पार्टीशनिंग प्रोटीन है, तो मतलब कि ये पार्टीशन में हेल्प कर रही है, एंटीरियर पोस्टीरियर बनाने में हेल्प कर रही है, इसलिए इस तरह का, तो मीन्स कि पार टू ने पार थ्री को रिप्लेस कर दिया है, पार टू प्रोटीन ने पार थ्री को रिप्लेस कर दिया है। जहां पे पार थ्री कभी हुआ करता था, अभी वहां पे पार टू आ गया है, क्योंकि इनके जब आ, और इसके बाद इधर इधर क्या हो रहा है, फ्लो हो रहा है। जब ये मिड में मिलते हैं, मीन्स कि इधर से इसकी शिफ्टिंग होती है और इधर से ये न्यूक्लियस आ रहा है, दोनों के प्रो न्यूक्लियाई मीन्स कि मिड मिड पोजीशन पे मिलते हैं और फ्यूज हो जाते हैं। और इसके साथ साथ जब ऐसा होता है तो और नए एस्टर्स बनते हैं और एक एस्टर्स की टेरिटरी बन जाती है, मतलब कि एक एरिया डेवलप हो जाता है एस्टर्स का। तो वो एस्टर्स का जो एरिया है वो ज़्यादातर पोस्टीरियर साइड में डेवलप होता है। अब अब देखिए यहाँ पे क्या होगा, अब यहाँ पे सेपरेशन होना शुरू होगा, हुँ? क्योंकि यहाँ पे जैसे ही पार यहाँ पे रिप्लेस हो गया है तो अब ये डिसाइड हो गया कि अब ये पार टू जहाँ तक है वहाँ पे क्या बनेगा, वहां पे बनेगा पोस्टीरियर, और जहां पे पार थ्री है वहां पे बनेगा एंटीरियर। और साथ में ये जो येलो कलर का दिख रहा है, क्योंकि मैक्स फाइव यहाँ मैक्स फाइव और मैक्स सिक्स कहाँ था, एंटीरियर साइड में, तो जो एंटीरियर साइड की सेल्स होगी वहां पे मैक्स फाइव और मैक्स सिक्स होगा, और जो पोस्टीरियर साइड की सेल्स होगी वहां पे मैक्स फाइव मैक्स सिक्स नहीं होगा, वहां पे पार टू होगा। लेकिन यहाँ पे कुछ और प्रोटीन पाए जाते हैं जैसे कि पी ग्रेन्यूल्स। तो पी ग्रेन्यूल्स कहाँ पे रहते हैं, ऐसा भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया है कि पी ग्रेन्यूल्स कहाँ सिचुएटेड होते हैं, तो पोस्टीरियर साइड में सिचुएटेड होते हैं, ठीक है। अब तो अब इसका डिवीजन होगा और डिवीजन होके ये दो सेल्स बन रही हैं, दो सेल्स बन रही हैं, दो सेल्स बना के क्या बना रही हैं कि जो एंटीरियर, जो पहली इधर की जो सेल्स बनी वो हो गई anterior founder cell A B, anterior founder cell A B, और ये हो गई पोस्टीरियर जर्म सेल्स या स्टेम सेल्स। जो एंटीरियर फाउंडर सेल्स है उसके पास क्या है, पार थ्री है और मैक्स फाइव या मैक्स सिक्स है। लेकिन जो पोस्टीरियर सेल्स है उसके पास नो और लिटिल मैक्स फाइव और पार टू है उसके पास, और उसमें लोकलाइज है पी ग्रेन्यूल्स। इस तरीके से एंटीरियर फाउंडर सेल्स बन जाती है और पोस्टीरियर जर्म लाइन सेल्स बन जाती है। इतना समझ में आया आप लोगों को? इतना समझ में आ गया सबको? आ गया सबको? ठीक, अब हम लोग जो हम लोगों ने अभी सुना है उसको एक बार हम लोग सेंटेंस में देख लेते हैं। The domain of par two expression expand as the sperm nucleus and migrate towards the centre of cells. जैसे कि हमने बताया था कि क्या हो रहा है कि पार टू रिप्लेस कर रहा है पार थ्री को, अपने एक्सप्रेशन को एक्सपेंड कर रहा है, है ना, कहाँ तक बढ़ा रहा है, वो वहां पे ले जा रहा है एक्सप्रेशन जहां पे कभी पार थ्री हुआ करता था, वहां तक ले जा रहा है और सेंटर तक पहुंच जा रहा है पार थ्री, मीन्स कि मिड ऑफ the centre तक पार पार टू पहुंच गया है पार थ्री को रिप्लेस करके। तो at first division about half of the par two Par three and max five polarity remains, मतलब कि जब फर्स्ट डिवीजन होता है तो एक हाफ में पार टू आ जाता है, हाफ में पार थ्री और मैक्स फाइव आ जाता है और पोलरिटी डिसाइड हो जाती है। At the end of first division, जब जब ये फर्स्ट डिवीजन की स्टार्टिंग होती है उस समय ऐसा हुआ, लेकिन जब एंडिंग होनी होती है फर्स्ट डिवीजन की तो क्या होता है, एक ए बी ब्लास्टोमियर बन जाती है और जिसके पास क्या होता है मैक्स फाइव और पार थ्री होता है, और दूसरी पी वन सेल बनती है जिसके पास पार टू होता है और मैक्स फाइव नहीं होता है। हम्म। As sperm centriole migrate, the protein PAR2 become localized in cortical cytoplasm at the pole closest to the sperm nucleus, displacing PAR3 and MAX5 as sperm ester encompasses territory. मतलब कि ये रिप्लेस करते हैं, क्योंकि यहाँ पे चांस हो सकता था कि यहाँ पे मैक्स फाइव होता, लेकिन जैसे ही नए एस्टर्स बनते हैं ये एक ऐसी टेरिटरी बना लेते हैं कि यहाँ से मैक्स फाइव एकदम से हट जाता है। तो ये डिसाइड हो जाता है कि यहाँ पे ये एरिया ही पी वन सेल्स का हो गया है, यहाँ पे पी ग्रेन्यूल्स रहेंगे, मैक्स फाइव नहीं रहेगा, और पार टू तो डिसाइड हो ही चुका था पहले ही, ये तो फर्स्ट क्लीवेज के स्टार्टिंग में ही हो गया। लेकिन जब लास्ट तक पहुँचते पहुँचते क्या होता है कि जब ये एस्टर्स बहुत सारे बनने लगते हैं तो ये एक टेरिटरी बना लेते हैं और यहाँ पे फिर मैक्स फाइव नहीं रहता है। हम्म? As nuclei meet, anterior of the cell contain par three max five in interior in मतलब कि पार थ्री तो अंदर की तरफ है ना, सॉरी मैक्स फाइव तो सेल के साइटोप्लाज्म में अंदर है, पार बाहर की तरफ है, जैसे हमने बताया ना पार बाहर है सेल के इस तरफ है और अंदर में मैक्स है। While the posterior has par two in cortex, par two cortex and cytoplasm free max five, max five free होता है। तो इस तरीके से क्या हो गया, Anterior-Posterior डिसाइड हो जाता है सेल का। अब इसके बाद par localize P granules, par मतलब पार क्या करते हैं, पी ग्रेन्यूल्स को लोकलाइज करते हैं, और पी ग्रेन्यूल्स कहाँ लोकलाइज होते हैं, पोस्टीरियर रीजन में। पी ग्रेन्यूल्स होते क्या हैं, ये राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन होते हैं। पी ग्रेन्यूल्स क्या होते हैं, राइबोन्यूक्लियोप्रोटीन। हम्म, अब ये क्या करते हैं, that specify germ cells, जो कि जर्म सेल्स को स्पेसिफाई करते हैं। आफ्टर फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन के बाद move towards the posterior end of zygote, so they enter in only P one cells. यही हम बता रहे थे कि जो पी, पी ग्रेन्यूल्स होते हैं जब फर्टिलाइजेशन हो जाता है तो वो पोस्टीरियर एंड की तरफ शिफ्टिंग हो जाती है और पी ग्रेन्यूल्स सिर्फ पी वन सेल्स में एंट्री लेते हैं, मीन्स कि स्टेम सेल्स में, फाउंडर सेल्स में वो नहीं पाए जाते हैं। P granules appear to be collection of translator regulator like RNA, helicase, poly A polymerase, तो ये सब आगे चल के और आ, मतलब हेल्प करेंगे जो भी प्रोलिफरेशन वगैरह होगा। The localization of P granules requires microfilament but can occur in absence of microtubule. इसका मतलब क्या है कि पी ग्रेन्यूल्स पोस्टीरियर साइड में यहाँ पे रहते हैं, आफ्टर फर्टिलाइजेशन। मीन्स कि फर्टिलाइजेशन के पहले हो सकता है कि पी, पी ग्रेन्यूल्स इधर भी हो, रहते हों, लेकिन आफ्टर फर्टिलाइजेशन ये यहीं पे रहेंगे पोस्टीरियर में। तो पोस्टीरियर में रखने के लिए कुछ तो ऐसा चीज होगा जो कि इनको होल्ड करके रखा होगा। वो कौन सी चीज होल्ड करके रखा है? तो पी ग्रेन्यूल्स रिक्वायर्स माइक्रोफिलामेंट, आ, मतलब माइक्रोफिलामेंट से वो पोस्टीरियर साइड में होल्ड करके रखे जाते हैं। लेकिन अगर microtubules can occur in absence of microtubules, microtubules में कहीं भी पाए जा सकते हैं, ठीक। तो लोकलाइजेशन पी ग्रेन्यूल्स का आ, किसकी जरूरत होती है? माइक्रोफिलामेंट्स की जरूरत होती है। तो इसी के उस पर एक एक्सपेरिमेंट किया गया है। मान लीजिए शायद कभी आपसे फ्यूचर में ऐसा एक्सपेरिमेंट पूछ लिया जाए कि जाइगोट एक है, c elegans का जाइगोट है, और उस जाइगोट को एक ड्रग है साइटोकैल्सी, सॉरी, साइटोकैल्सिन डी, साइटोकैल्सिन डी है जो कि माइक्रोफिलामेंट इनिबिटर है। जाइगोट लिया गया, उसको किससे ट्रीटमेंट कर दिया गया? साइटोकैल्सिन डी से। और साइटोकैल्सिन डी क्या है? माइक्रोफिलामेंट इनिबिटर है। जब माइक्रोफिलामेंट इनिबिटर से जाइगोट को हम ट्रीटमेंट कर देंगे तो पी ग्रेन्यूल्स क्या पोस्टीरियर साइड में सेग्रीगेट हो पाएंगे? नहीं हो पाएंगे। Prevent segregation of P granules, है ना, prevent segregation of P granules to posterior cells, तो इसलिए नहीं हो पाएंगे। तो एक तो ये एक्सपेरिमेंट किया गया, लेकिन कैसे पता लगाया गया कि भाई माइक्रोफिलामेंट की ही जरूरत होती है पी ग्रेन्यूल्स को पोस्टीरियर साइड में लोकलाइज करने के लिए, क्यों नहीं माइक्रोट्यूब्यूल्स की होती है? तो माइक्रोट्यूब्यूल्स के लिए एक एक्सपेरिमेंट किया गया, c elegans का जाइगोट लिया गया, उसको ट्रीटमेंट दिया गया डेमिको डेमिकोलचिन से, ठीक है, डेमिकोलचिन से आ, किया गया ट्रीटमेंट। और वो होता है, आपने कोलिशिन नाम सुना होगा, कोलिशिन है ना, तो कोलिशिन क्या होता है? माइक्रोट्यूब्यूल्स इनहिबिटर होता है। तो अब ये क्या करता है, ये माइक्रोट्यूब्यूल को इनहिबिट कर देगा। लेकिन जब इसने माइक्रो जाइगोट के माइक्रोट्यूब्यूल को इनहिबिट कर भी दिया तो भी क्या था कि सेग्रीगेशन हो गया था पी ग्रेन्यूल्स का। इसका मतलब क्या है कि पी ग्रेन्यूल्स के सेग्रीगेशन के लिए माइक्रोफिलामेंट की जरूरत होती है, माइक्रोट्यूब्यूल्स की जरूरत नहीं होती है। इस एक्सपेरिमेंट से ये पता लगाया गया। ये समझ में आ गया सबको? इतना समझ में आ गया? एंटीरियर पोस्टीरियर में इतना ही है, आप बस इतना समझ लीजिए, आपके क्वेश्चन हो जाएंगे, क्योंकि हमने पूरा एनालाइज किया है, इसी सब चीज़ों से क्वेश्चन आता है, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग डोर्सल वेंट्रल एक्सिस फॉर्मेशन पे जाते हैं। डोर्सल वेंट्रल एक्सिस फॉर्मेशन पे जाते हैं। Anterior-Posterior तो डिसाइड हो गया। डोर्सल वेंट्रल में बेसिकली दो चीज़ें होती हैं, एक होता है ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन P1 sales में हमने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि P1 sales में ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन होता है, क्योंकि P1 से P2 बन रहा है, P2 से P3 बन रहा है और सेम टाइप का अगर जर्म लाइन बन रहा है तो इसका मतलब कि उसके पास खुद की अपनी इंफॉर्मेशन है, उसी के अकॉर्डिंग वो जर्म लाइन सेल्स बना रहा है। तो ये एक तरीके से ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन हो गया। तो P1 specify germ cells. Meanwhile कुछ और प्रोटीन होते हैं जैसे कि SKN1, PAL1, PI1 protein are thought to encode transcription factor that act to determine fate of cells from act to determine the fate of uh, four P1 cell derived somatic founder cells. Hmm? अभी आपको इस सेंटेंस से शायद कुछ समझ में नहीं आएगा तो हम लोग सीधे डायग्राम पे ही चलते हैं। हम्म? तो जो यहाँ पे क्या होता है कि जो डोर्सल वेंट्रल डिसाइड होता है P1 sales में जो जर्म लाइन सेल्स है वहां पे ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन होता है और जो इंडोडर्म की सेल्स होती है वहां पे कंडीशनल स्पेसिफिकेशन होता है। हम्म? तो यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है कि मीजोडर्म, एक्टोडर्म, फिर इसके बाद सी और डी, इस टाइप के सब सेल्स बनते हैं। S K N maternally expressed, जैसे कि हम बार बार बता रहे हैं कि यहाँ पे जब ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन है तो उसकी जो प्रोटीन होंगी वो भी तो उस साइड से ही आई होंगी, है ना। वो एस के एन वन, जैसे यहाँ पे बताया कि एस के एन वन जो है वो मैटरनली एक्सप्रेस्ड पॉलीपेप्टाइड है, may control the fate of E M S. E M S का जो फेट कंट्रोल करती है, और ई एम एस किससे बनी थी, पी, पी वन सेल से डिवाइड होके ई एम एस मतलब बन गई थी, एक ई एम एस बनी थी और दूसरी बन गई थी पी टू, ठीक है। तो ये तो ऑटोनॉमस शो कर रही है, जो ई एम एस सेल्स बनी है वो भी एस के एन मैटरनली जो इस सेल्स में एस के एन होगा उसने इसको डिसाइड किया होगा ई एम एस बनाने में। हम्म, तो इस तरीके से, और ये आगे चल के ई एम एस बनाती है पोस्टीरियर फेरिंग्स। हम्म, तो और इसके बाद कंडीशनल स्पेसिफिकेशन में क्या देखा गया कि जो ई एम एस बन गई अब वो आगे चल के क्या बनाएगी, मीजोडर्म और इंडोडर्म। तो इस, इस केस में जो P1, P2, P3 sales बन रही हैं वो तो क्या है, वो तो एक तरीके से ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन शो कर रही हैं, लेकिन जो उसके साथ फाउंडर सेल्स बन रही हैं उन लीनिएजेस में कंडीशनल स्पेसिफिकेशन हो रहा है। Seen in development of endoderm lineage, जो उसके साथ साथ इंडोडर्म का जो लीनिएज बन रहा था वहां पे क्या हो रहा है, वहां पे कंडीशनल स्पेसिफिकेशन है। EMS cells require signal from neighbouring, मतलब कि ईएमएस सेल्स को जब तक P2 sales signal नहीं देती हैं तब तक वो सेल्स एमएस में डिवाइड नहीं करती हैं। मतलब आप ऐसे समझिए कि एक ईएमएस सेल बनी, कहां से बनी थी, P1 cell से दो सेल्स बनी थी, एक ईएमएस बनी थी और एक P2 बनी थी। अब ये जो P2 cell है और ये जो ईएमएस सेल है, P2 cell EMS cell को सिग्नल देती है कि ये बना ले मीजोडर्म और इंडोडर्म, ठीक है, ये दो चीज बना ले।
तो ये सिग्नल अगर पड़ोस वाली सेल, नेबरिंग सेल सिग्नल दे रही है, तब ये किसी पर्टिकुलर फेट में जा रही है, तो इसका मतलब ये कंडीशनल स्पेसिफिकेशन है। अगर ये सिग्नल ना दे तो ये हो सकता है कि इंडोडर्म ना बनाए, सिर्फ मीजोडर्म बना ले, मतलब यहाँ पे कंडीशनल स्पेसिफिकेशन हो गया। तो जो P1, P2, P3 cells होती हैं वो जर्म लाइन, उनमें ऑटोनॉमस स्पेसिफिकेशन होता है। जो उसकी फाउंडर सेल EMS sales होती है उसमें होता है कंडीशनल स्पेसिफिकेशन। ठीक है, अब हम लोग इसको इस डायग्राम से समझ लेते हैं। ठीक, यहाँ पे आप देखिए कि क्या होता है कि मान लीजिए कि ये एक सेल जाइगोट है, जाइगोट से ये क्या हुआ, इसका डिवीजन हुआ। अभी तक समझ में आया जितना अभी तक बताया है, जितना अभी तक बताया समझ में आया? हम्म। अब ये फर्स्ट क्लीवेज के थ्रू हमने बताया एंटीरियर पोस्टीरियर बन गया। एंटीरियर पोस्टीरियर तो डिसाइड हो चुका है। अभी क्या करना है, डोर्सल वेंट्रल बनाना है। जब ये एंटीरियर सेल्स आगे चल के डिवाइड करती थी तो क्या बनाती थी, इसका एक एंटीरियर बनता था, इसका एक पोस्टीरियर बनता था। इस सेल्स का भी, तो यहाँ पे इस सेल्स का भी इसकी सिमिट्री ऐसे है, इस सेल से दो डॉटर सेल्स बनी है, एक एंटीरियर बनी है, एक पोस्टीरियर बनी है। इसके बाद जो P2 sales होती हैं, P2 sales में आप क्या देख रहे हैं, मतलब जो P1 वाली जर्म सेल्स से P2 sales बनी थी, तो वो जो P2 sales बनी, P1 से P2 और EMS दो सेल्स बनी, इस सेल से ये दो सेल्स बनी, P2 और EMS बनी। अब इनके बीच में भी बड़ी सिग्नलिंग होती है, तब ये अभी तो एंटीरियर पोस्टीरियर हो गया, अब डोर्सल वेंट्रल बनाना है तो ऐसे ही डिसाइड होगा कि ये वाला इधर कहीं डोर्सल बनेगा, इधर कहीं पोस्टीरियर बनेगा, इसी को डिसाइड करना है। अब ये डिसाइड कैसे होता है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि ये P2 है, P2 के पास एक मॉम टू है। अब मॉम टू क्या है? मॉम टू एक WNT protein है। कल कल की हमने उसके पहले वाली क्लास में आपको बताया था WNT pathway और एक हमने हेजॉग पाथवे बताया था, ठीक है। अब यहाँ पे WNT protein है, मॉम टू क्या है, WNT protein. WNT protein के लिए रिसेप्टर कौन होगा, जल्दी बताइए। WNT protein के लिए रिसेप्टर कौन होगा? फ्रिजल्ड, हाँ गुड, है ना। रिसेप्टर कौन होगा? फ्रिजल्ड। तो EMS cell के पास इसका रिसेप्टर होता है, उस रिसेप्टर का नाम है मॉम टू। कौन सा रिसेप्टर? फ्रिजल्ड रिसेप्टर, ठीक। WNT protein कौन है? मॉम टू, जो किसके पास पाई जा रही है? P2 के पास पाई जा रही है। EMS के पास उसका रिसेप्टर है। ये दोनों रिसेप्टर, अब ये दोनों आपस में सिग्नलिंग करते हैं, ये दोनों आपस में सिग्नलिंग करते हैं और एक प्रोटीन होती है पॉप वन, एक प्रोटीन होती है पॉप वन, उसको कर देते हैं डाउन रेगुलेट, उसको कर देते हैं डाउन रेगुलेट। और जब वो डाउन रेगुलेट हो जाती है तो ये EMS sales mesoderm और इंडोडर्म में चेंज हो जाती है, ठीक है। अभी इतना समझिए, अभी तो हमने ये वाला प्रोसेस समझाया, अभी डोर्सल वेंट्रल तभी भी नहीं समझ में आया हो कि डोर्सल वेंट्रल कैसे बन रहा है। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे जो ए बी फाउंडर सेल की जो पोस्टीरियर सेल है, हम्म, इसके पास एक जी एल पी वन आपको दिख रहा होगा, ये G L P one. G L P one क्या है? एक नॉच है। नॉच का मतलब क्या है? रिसेप्टर है। नॉच क्या है? रिसेप्टर है। इसका जो लीगेंड डेल्टा, इसका जो लीगेंड डेल्टा है वो किसके पास है? पी टू के पास। क्या लीगेंड है? ए पी एक्स वन। हम्म, ये रिसेप्टर किसके पास है? ए बी पी के पास, और पी टू के पास इसका लाइगेंड है। अब भाई यहाँ पर यहाँ पे आसपास की सेल्स हैं, तो यहाँ पे कौन सी सिग्नलिंग होगी? जक्स्टाक्राइन सिग्नलिंग चलेगी, ठीक है। नेबरिंग सेल्स में कौन सी सेल हो रही है? जक्स्टाक्राइन सिग्नलिंग। देखिए मेम्ब्रेन अटैच और इनके पास कुछ पार्ट हैं जिससे सिग्नलिंग हो रही है। एक के पास डेल्टा है, एक के पास नॉच है। डेल्टा क्या होता है? लाइगेंड होता है। नॉच क्या होता है? रिसेप्टर होता है। एबीपी के पास क्या है? एबीपी के पास जी एल पी वन क्या है? सॉरी नॉच मतलब रिसेप्टर है, और पी के पास लाइगेंड है। अब क्या होता है कि इनके बीच में सिग्नलिंग होगी। जब इन दोनों के बीच में सिग्नलिंग होती है, अब देखिए इसकी ट्यूनिंग तो इसके साथ अच्छी थी भाई, इसकी ट्यूनिंग तो इसकी, क्योंकि डॉटर सेल है ना, सिस्टर सेल्स हो गई, तो इनकी ट्यूनिंग तो इसके साथ अच्छी थी, लेकिन ये जो बीच में आया पी टू और इसने इससे सिग्नलिंग की, तो इनके बीच में जो सिमिट्री थी वो सिमिट्री क्या हो गई? बेकार हो गई, ठीक है। मतलब कि ये आ, इनकी सिमिट्री लूज हो गई। जैसे ही इनकी सिमिट्री लूज हुई तो इस वाली, इस तरफ वाली सेल ने बना लिया डॉर्सल और इस वाली सेल ने बना लिया वेंट्रल। समझ में आ गई बात कि ये वेंट्रल फेट में चली गई और ये डॉर्सल फेट में चली गई, और इस तरह से डिसाइड हो गया डॉर्सल वेंट्रल। समझ रहे बात को कि ये दो डॉटर सेल्स थे, इनके बीच में एक सिमिट्री थी, लेकिन ये P2 के साथ इसकी सिग्नलिंग होने की वजह से इन्होंने अपनी सिमिट्री लूज कर दी। जब इनकी सिमिट्री लूज हो गई तो फिर ये वाली सेल्स अपना फेट चेंज करके डॉर्सल में चली जाती है, ये वेंट्रल में चली जाती है। तो एक सिग्नलिंग के थ्रू तो क्या हो गया, डॉर्सल वेंट्रल डिसाइड हुआ। अब फर्दर ईएमएस सेल्स को मेसोडर्म सेल्स और इंडोडर्म सेल्स बनाना है, तो देखिए यहाँ पे क्या हो गया कि ये डॉर्सल बना ले रही है, ये वेंट्रल बना ले रही है। अब फर्दर यहाँ पे दूसरी सिग्नलिंग कौन सी चल रही है, P2 और ईएमएस के बीच में, ये क्या है, WNT है, और ये जो ये क्या है, ये फ्रिजल्ड रिसेप्टर है। इनके बीच में जब सिग्नलिंग हुई तो जो ये ईएमएस है ये मेसोडर्म और इंडोडर्म बना लेता है। हम्म, तो ये हो गया। अब और ये कैसे बनाते हैं, जब इनके बीच में सिग्नलिंग होती है तो एक प्रोटीन होती है पॉप वन, हम्म, इसका एक्सप्रेशन डाउन रेगुलेट हो जाता है। डाउन रेगुलेट का मतलब कि जब इनकी सिग्नलिंग चलती है तो ये पॉप वन के एक्सप्रेशन को लो कर देते हैं, और जब पॉप वन का एक्सप्रेशन लो होगा तो ये बनाएंगे मीजोडर्म और एंडोडर्म। और सपोज कि ये ऐसा ना कर पाए तो दोनों सेल्स मीजोडर्म में चेंज हो सकती हैं, इंडोडर्म बनेगा ही नहीं, क्योंकि हम लोग पढ़ रहे थे कि इंडोडर्म कैसा है, कंडीशनल स्पेसिफिकेशन है, क्योंकि इंडोडर्म जो ये बन रहा है ये कंडीशनल स्पेसिफिकेशन के थ्रू ही तो बन रहा है, क्योंकि यहाँ पे इस सेल ने इसको सिग्नल दिया तब ये सेल इस फेट में गई है, नहीं तो ये नहीं जा पाती। तो ये ई एम एस सेल्स क्या है, कंडीशनल स्पेसिफिकेशन शो कर रही, और ये तो फाउंडेड सेल्स हैं तो इसकी तो अलग बात हो गई। तो जो जर्म सेल्स होती हैं वो ऑटोनॉमस होती हैं, क्योंकि ये पी, पी टू से पी थ्री बनाएंगी, पी थ्री से पी फोर बना रही हैं, तो ये तो ऑटोनॉमस हो गई। लेकिन जो ई एम एस सेल्स है वो क्या होती है, वो कंडीशनल स्पेसिफिकेशन शो करती है। समझ में आया? समझ में आ गया ये वाला चीज, ये वाला जो हम बता रहे हैं क्या, डोर्सल वेंट्रल फेट, समझ में आ गया सबको? अगर पॉप वन नहीं करेगा रेगुलेट तो दोनों ई एम एस की सेल्स मेसोडर्म बना लेंगी, दोनों ही डॉटर सेल्स एम एस बन जाएंगी, अभी आगे बताएंगे। हम्म, अब इसके बाद तो यहाँ पे ये चीज हो गई। अब इस, अब हम लोग थोड़ा सा सेंटेंस पढ़ लेते हैं, ठीक है। सेंटेंस में क्या, P two produce W N T, जैसा कि मॉम टू क्या है, डब्ल्यू एन टी है, that give signal to interact with E M S cells. E M S cells के पास क्या था, मॉम फाइव जो कि फ्रिजल्ड रिसेप्टर था। Instruct to form endoderm cell to through W N two pathway, W N T pathway के थ्रू पी टू सेल्स और ई एम एस सेल्स के बीच में सिग्नलिंग चलती है और इस पाथवे के थ्रू इंडोडर्म सेल्स बनती है ई एम एस सेल्स से। In this pathway down regulation of pathway POP one gene in E M S, ऐसे पाथवे में ई एम एस जीन में पोप वन का डाउन रेगुलेशन होता है। डॉटर सेल क्या बना लेती है, ई सेल्स बना लेती है। अगर, अगर पॉप वन डेफिशिएंट हो जाए, हम्म, पॉप वन डेफिशिएंट हो जाए डॉटर सेल में, तो बोथ ई एम एस सेल्स क्या हो जाएंगी, मीजोडर्म इंडोडर्म बना लेंगी। मतलब कि अगर पॉप वन हो ही नहीं, मतलब पूरी की तरह पूरी की पूरी तरह पॉप वन है ही नहीं, क्योंकि जब डाउन रेगुलेशन पॉप वन का होता है तब एक मीजोडर्म बनती है, मतलब जब कॉन्सेंट्रेशन कम होता है तो मीजोडर्म और इंडोडर्म बनती है। और अगर किसी भी कंडीशन से म्यूटेशन कर दिया जाए ऐसा कि पॉप वन हो ही नहीं, तो जब पॉप वन होगी नहीं, जब कम कॉन्सेंट्रेशन पे एक इंडोडर्म बन रहा था तो एकदम कॉन्सेंट्रेशन है ही नहीं, तो ऐसे केस में क्या बन जाएगा, दोनों सेल्स क्या बन जाएंगी, इंडोडर्म बन जाएंगी। ये, ये पॉइंट क्लियर हुआ, ठीक है, कि अगर पॉप वन डेफिशिएंट है जब पॉप वन कम था तो एक इंडोडर्म बन रहा था, लेकिन पॉप वन का नाम ही खत्म कर दिया गया है ही नहीं, तो ऐसे केस में मीजोडर्म दोनों ही इंडोडर्म डॉटर सेल्स बन जाएंगी, मीजोडर्म नहीं बनेगा। और अगर पॉप वन मान लीजिए डाउन रेगुलेट ना हो रहा हो, है ना, उस, उसका कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है, तो दो मेसोडर्म बन जाएंगे, एमएस बन जाएंगे, ठीक। तो नॉच प्रोटीन जीएल, अब ये तो आपका ये वाला हो गया, मतलब जिसमें कि इंडोडर्म और मेसोडर्म बन रहे हैं। फिर जो दूसरी सिग्नलिंग जीएलपी वाली, उसके बारे में लिखा है Notch protein GLP one APX delta found in P2 cells. This APX signal break the symmetry of AB. जब इनके बीच में सिग्नलिंग होती है तो एक सिग्नलिंग मतलब कि ब्रेक होती है सिमेट्री किनके बीच में, AB posterior और AB anterior, दोनों जो सेल्स थी उनके बीच में जो सिमेट्री है वो ब्रेक हो जाती है। जब सिमेट्री ब्रेक होती है तो फिर ये क्या करते हैं कि एंटीरियर पोस्टीरियर में डिसाइड होते हैं। Since it stimulate GLP solely on AB descendant descendant that it touches AB posterior. In doing this, P2 cell initiate dorsal ventral axis of C. elegans and confer the um, ABP fate differ from the sister cells, है ना। तो दो सिस्टर सेल्स थी लेकिन दोनों के फेट अलग-अलग हो गए, क्योंकि यहाँ पे वो सिग्नलिंग चली इसलिए दोनों सिस्टर सेल्स ने अपना अपना फेट चेंज कर लिया, एक डोर्सल हो गया एक वेंट्रल हो गया। अभी ये टॉपिक समझ में आ गया? अभी कोई डाउट हो तो पूछिए। इतना समझ में आ गया, Anterior-Posterior Dorsal -Ventral. अब चलिए एक क्वेश्चन है, हम्म, इस क्वेश्चन को देखिए क्या है और बताइए क्या ऑप्शन होगा। क्वेश्चन है the zygote of C elegans exhibit rotational cleavage. हमने बताया कि रोटेशनल क्लीवेज होता है। When the first two blastomeres formed, कौन कौन से बनते थे? P1 और AB blastomeres बनते थे। आर एक्सपेरिमेंटली सेपरेटेड, दोनों को एक्सपेरिमेंटली सेपरेट किया गया। The following outcome may be possible. अब आपको जब वो पूरी कहानी पता होगी तभी आप यहाँ से सेंटेंस निकाल पाएंगे। यहाँ तो इन्होंने कोई इन्फॉर्मेशन दी नहीं, जैसे कि CSIR में क्या होता है ना, ये सी पार्ट का क्वेश्चन है, इन्फॉर्मेशन सारी क्वेश्चन में रहती है, लेकिन यहाँ पे इन्होंने ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं दी। यहाँ पे अगर आपके पास इन्फॉर्मेशन होगी तभी आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। और इवन ऐसा बाकी जैसे सी पार्ट में आप देखेंगे ना तो वहाँ पे आपको क्वेश्चन में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी, आपको भले ही कुछ भी नॉलेज ना हो फिर भी आप वहाँ पे कुछ अप्रोच लगा के कर सकते हैं। लेकिन इस क्वेश्चन में इन्होंने ज़्यादा कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी। अब आपको जब आपको इसका डेवलपमेंट पता होगा तभी आप कर पाएंगे। तो इन्होंने क्या बोला कि c elegans का जाइगोट है जो कि रोटेशनल क्लीवेज करता है और उसमें दो ब्लास्टोमियर्स बनते हैं P1 और AB, और उनको सेपरेट कर दिया गया, तो क्या आउटकम होगा? तो बताइए आपने प्रियश्री फर्स्ट, और किसने? A N C.
सभी लोग, ज़्यादातर लोग सही बता रहे हैं, ठीक है। The P one cell in isolation generate all cells it would normal make showing the autonomous specification, ठीक है। तो हम लोगों ने जैसा अभी पढ़ा तो ये ए हो गया हमारा। P one cell isolation generate, ये कॉन्ट्राडिक्टरी स्टेटमेंट है तो दोनों में से एक ही सही होगा तो वही सही हो जाएगा। The A B cells in isolation generate a small fraction of cell type it would normally make showing the conditional specification, क्योंकि उसमें पूरा का पूरा चीज नहीं बना क्योंकि उसको आइसोलेशन में ले आ दिया गया था सेल्स को, और सेल्स जब किसी एम्ब्रियो के अंदर हैं तो वहां पे उनको आसपास की सेल्स से क्या मिल रहा था, मीन्स की सॉरी क्या मिल रहा था, कंडीशंस मिल रही थी जिसकी वजह से वो किसी पर्टिकुलर फेट में जा रहा था। तो इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए एन सी हो जाएगा। तो हमारा ऑप्शन क्या सही हो जाएगा, ए एन सी, ठीक। तो अब इसके बाद तो आप लोगों ने, सभी लोगों ने सही किया है। फिर एक और क्वेश्चन देख लेते हैं, इसमें क्या होगा। क्वेश्चन चलिए हम पढ़ देते हैं। C elegans embryo uses both autonomous conditional mode of specification. Conditional specification at the four cell stage can be seen in the development of endoderm. ठीक है, इंडोडर्म के डेवलपमेंट में क्या दिख रहा है, conditional specification, and also the establishment of dorsal ventral axis, और फिर क्या होता है, डोर्सल वेंट्रल एक्सिस भी डेवलप होता है। Following are the few statement regarding this, इसके रिगार्डिंग कुछ स्टेटमेंट हैं उनको हमें बताना है। तो पहला स्टेटमेंट है, if the P two cell is removed, अगर पी टू सेल को रिमूव कर दिया जाए फोर सेल स्टेज से तो क्या हो जाएगा, the E M S cell will divide into two M S M S cells and no endoderm will be made. बताइए ये सही है कि गलत? अगर हमने पी टू सेल को रिमूव कर दिया फोर सेल स्टेज से, पी टू सेल हट गई, अब फोर सेल स्टेज क्या ई एम एस जो उसके पास बचा, मान लीजिए कि ये चार सेल स्टेज है, ठीक है, ये चार सेल स्टेज थी, तो ये जो पी टू सेल थी इसको हमने रिमूव कर दिया, अब ये हमने रिमूव कर दी सेल, अब जो बाकी इसमें एक ई एम एस सेल्स थी, ठीक है, तो ये वाली जो सेल्स है ई एम एस सेल्स है, क्या ये आगे चल के एम एस और ई बना पाएगी? नहीं बना पाएगी। तो क्या बनाएगी, दो एम एस बना लेगी, टू एम एस सेल्स बन जाएंगे, इंडोडर्म नहीं बनेगा। क्योंकि इंडोडर्म कब बनता था, जब पी टू का, पी टू में मॉम टू और मॉम थ्री का जब इंटरेक्शन होता था, जब डब्ल्यू एन टी पाथवे चलता था, तो फिर क्या होता था कि इंडोडर्म सॉरी ई एम एस जो है वो एम एस और ई बनाता था, लेकिन और वो किसकी वजह से, पॉप वन को डाउन रेगुलेट करके। अब कोई पॉप वन को डाउन रेगुलेट करने वाला सिग्नलिंग हुआ ही नहीं है, तो उस केस में इंडोडर्म नहीं बनेगा, दोनों के दोनों क्या बन जाएंगे, एम एस बन जाएंगे। तो हमारा ऑप्शन पहले तो ये स्टेटमेंट हमारा ट्रू हो गया, पहला स्टेटमेंट हमारा ट्रू हो गया। हम्म, दूसरा क्या है, in pop one deficient embryo both E M S daughter cell become E, बिल्कुल सही है। दोनों के दोनों, अगर, अगर सपोज कोई ऐसा एम्ब्रियो जहां पे पॉप वन डेफिशिएंट है, हमने ये सेंटेंस भी आपको लिखाई है कि पॉप वन डेफिशिएंट है, तो ऐसे केस में क्या हुआ कि क्योंकि जो सिग्नलिंग चलती है मॉम टू और मॉम फाइव की, वो सिग्नलिंग ही पॉप वन को डाउन रेगुलेट करने के लिए चलती है। अब सपोज पॉप वन है ही नहीं, तो ई एम एस जो दोनों सेल्स हैं वो क्या करेंगी, दोनों सेल्स इंडोडर्म बना लेंगी। तो ये भी स्टेटमेंट हमारा क्या हो गया, ट्रू हो गया। व्हेन, अब इसके बाद नेक्स्ट क्या है, when the position of A B P A A B P P was reverse, अगर हम दोनों की पोजीशन को रिवर्स कर दें, जो फाउंडर सेल्स थी है ना, जब सपोज कि ये हम आपको एक बार थोड़ा सा दिखा, यहाँ पे इनकी पोजीशन अगर हम लोग चेंज कर दें, यहाँ पे बोल रहे हैं कि ये दोनों की पोजीशन आप चेंज कर दीजिए, ये जो दो ब्लू वाली सेल्स दिख रही इनको चेंज कर दें, तो ऐसा चेंज करने पे क्या हो सकता है, हुँ? When the position of A B P A, A B A B P was reverse, their fate get reversed, कह रहे हैं कि फेट रिवर्स हो जाएगा, तो ऐसा तो नहीं हो सकता है क्योंकि उसके पास क्या नहीं है, उसके पास वो सिग्नलिंग के लिए फैक्टर ही नहीं है जिसकी वजह से हो रहा था, है ना। जो सिग्नलिंग के लिए फैक्टर था कौन सा, जीएलपी, जीएलपी किसके पास था, जीएलपी एबीपी के पास था। अब एबीपी नीचे आ गया और ये ऊपर चला गया, तो क्या ये वाला काम जो एबीपी जिसके पास जीएलपी है और यहाँ पे सेल आ गई, तो क्या वो काम कर सकता है, नहीं कर सकता है। फेट भी नहीं अलग हो सकता है, मतलब ये नहीं कि ये ऊपर गई तो ये अपना फेट यहाँ पे डॉर्सल कर ले, क्योंकि इसके पास वो फैक्टर ही नहीं जो कि पी टू से इंटरेक्ट कर पाए। तो इसलिए ये स्टेटमेंट हमारा क्या हो जाएगा, सॉरी ये स्टेटमेंट हमारा क्या हो जाएगा, दूसरा क्वेश्चन है ये, इसमें आप देखेंगे यहाँ पे when the position of दोनों की रिवर्स कर देंगे, the fate reverse and no normal embryo, तो क्या होगा कि फेट रिवर्स नहीं होंगे, वो फेट वहां पे जाके वो कुछ नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनके पास वो फैक्टर ही नहीं है जो कि फेट को रिवर्स कर पाए, तो इसलिए ये हमारा फॉल्स हो गया। In embryo whose mother have mutant G L P one, अगर किसी एम्ब्रियो में म्यूटेंट जी एल पी वन है तो A B P is transformed into A B P A cells. हाँ, ये हो सकता है कि अगर मान लीजिए कि जो ऊपर की सेल्स थी ए बी पी जिसके पास जी एल पी था, अब ये जी एल पी और दूसरी सेल्स क्या थी, ए बी पी ए थी, ठीक है, और ये पी थी, ये बनाने वाली थी डॉर्सल, ये बनाने वाली थी वेंट्रल। जब इसके बीच में सिग्नलिंग हो रही थी पी टू के साथ, तब ये डॉर्सल में चेंज हुई, जब ये डॉर्सल में हो गई तो उस, क्योंकि सिमेट्री लूज हुई तो ये वेंट्रल में चली गई, तो यहाँ पे सिग्नलिंग हो रही थी ना, और इसके पास फैक्टर कौन सा था, जी एल पी वन, और अगर G L P one deficient है तो फिर ये भी तो वैसे ही बिहेव करेगी जैसे कि ये कर रही थी, क्योंकि यहाँ कोई सिग्नलिंग नहीं हुई है। यहाँ पे जैसे ही इसने अपना डॉर्सल फेट डिसाइड किया तो वो ऑटोमेटिक वेंट्रल में चली गई। तो यहाँ पे क्या है, in embryo whose mother mutant G L P one deficient, डेफिशिएंट है इसमें, तो ABP is transformed into ABA cells, मतलब कि वो एबीए सेल्स की तरह बिहेव करने लगेगी। तो ये स्टेटमेंट हमारा ट्रू है। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा स्टेटमेंट क्वेश्चन क्या सही हो जाएगा, ए बी एंड डी। ठीक है, इतना समझ में आ गया सबको, क्लियरिटी है सारी चीज़ें, कैसे क्वेश्चन और सब कोरिलेट कर पा रहे हैं टॉपिक को।